नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि epson printer 2850 मॉडल का आप driver download करना चाहते हैं तो आप epson printer 2850 मॉडल का driver कैसे डाउनलोड करेंगे। driver को डाउनलोड करने का कंप्लीट प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा। आप मेरे साथ वीडियो के कंप्लीट प्रोसेस पर बने रहें ताकि बेहतर तरीके से आपकी समझ में आए और वीडियो को बिना स्किप किए देखें। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप हमारे YouTube channel पर नए हैं तो आप हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो हमें यहाँ टाइप करना होगा epson printer 2850 driver download. दोस्तों, मैंने epson printer 2850 मॉडल को टाइप मॉडल का driver download करने के लिए टाइप कर दिया है यहाँ पर, और आप देख सकते हैं यहाँ पर इस तरीके का यूज़र इंटरफेस हमें देखने के लिए मिलेगा। जस्ट हम इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद हम देखेंगे किस तरीके से जो है हम अपने इस driver को डाउनलोड करेंगे। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके का printer होगा, printer का यूज़र इंटरफेस आप देख सकते हैं, epson ecotank E T 2850 model. और यहाँ पर जब आप जो स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर आपको printer का नेम मिल जाता है, driver का नेम मिल जाता है और यहाँ पर आपको सीरीज मिल जाती है। इन इन सीरीज के साथ जो है ये driver सपोर्ट करेगा और इन सीरीज के साथ आप अपने इस driver को सपोर्ट करा सकते हैं। यानी कि ये ऑपरेटिंग सिस्टम दिया गया है आपके कंप्यूटर का, लैपटॉप का, जो भी आपका ऑपरेटिंग सिस्टम हो आप लीड कर लीजिए। और जस्ट आप डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका driver जो है डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। आप देख सकते हैं मेरी स्क्रीन पर हमारा जो driver है वो डाउनलोड होना शुरू हो चुका है। जस्ट आप किसी और driver को डाउनलोड करना चाहते हैं तो जस्ट आप उस पर क्लिक करेंगे और आपका वो driver भी डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। आप देख सकते हैं मेरी स्क्रीन पर। तो इस तरीके से जो है आप अपने driver को डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों। अब अगर आप किसी और साइट पर विजिट करना चाहते हैं तो चलिए मैं किसी एक और अन्य साइट पर विजिट कर लेता हूँ और यहाँ से हम विजिट करने के बाद देखते हैं कि किस तरीके से जो है हम इस driver को डाउनलोड कर लेंगे। जस्ट आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको यहाँ पर विंडो का ऑपरेटिंग सिस्टम देखने के लिए मिल जाता है, क्या ऑपरेटिंग सिस्टम है विंडो का और किस ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ जो है ये driver सपोर्ट कर सकता है। तो जस्ट हम नीचे जब स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको और भी ड्राइवर्स की सीरीज यहाँ पर दिख जाएंगी। आप जिस भी सीरीज का driver download करना चाहते हैं आप उस सीरीज का driver download कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं epson workforce W F 2850 drivers for Windows 7 8 10 11।
और इस ड्राइवर पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ से हम देखेंगे कि हमारा ड्राइवर जो है कैसे डाउनलोड होगा। तो आप देख सकते हैं हमारा जो ड्राइवर को डाउनलोड करने का प्रोसेस है वो ओपन हो चुका है। आप इस तरीके से जो है ड्राइवर को डाउनलोड कर सकते हैं। epson printer 2850 मॉडल के ड्राइवर को डाउनलोड करने का पूरा कंप्लीट प्रोसेस मैंने आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन किया है दोस्तों। इसके अलावा अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन है, कोई सवाल है, तो आप मुझे वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, मैं आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूंगा। दोस्तों अगर आप हमारे YouTube channel पर नए हैं तो आप हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। इसके अलावा दोस्तों आप मेरे न्यू चैनल पर विजिट कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप शेयर बाजार में इंटरेस्टेड हैं तो अकाउंट ओपन कीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हंड्रेड परसेंट आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा, कोई चार्ज आपको देना नहीं पड़ेगा। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और वीडियो भी अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों में और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।